मुख्यमंत्री जी, किसी को ऐतराज नहीं है कि जो पीड़ित लोग हैं उनको देश में नागरिकता मिलनी चाहिए, लेकिन जो तरीका है, विपक्ष का आरोप यह है कि आपने उससे मुस्लिमों को बाहर कर दिया।
हम्म हम्म
अगर वहाँ मुस्लिम पीड़ित हैं तो आपका आपकी पार्टी का कहना है कि मुसलमानों के लिए पूरी दुनिया पड़ी हुई है।
ऐसा नहीं है।
और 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 इसमें मैं एक जोड़ना चाहता हूँ कि केंद्र में आपकी सरकार है, दिल्ली पुलिस जो है वो केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन आती है। Shaheen Bagh में दो हज़ार चार हज़ार लोग होंगे, पूरी फोर्स आपके पास है। विरोधी ये कह रहे हैं कि आपको भी पोलराइजेशन करने में फायदा है क्योंकि दिल्ली के चुनाव थे, तो इसलिए आप नहीं चाहते थे Shaheen Bagh के लोग उठें और वो धरना खत्म हो, क्योंकि आपको उसको दिल्ली सरकार के दिल्ली के चुनाव को पोलराइज करना ताकि आप सरकार बना सकें। ये एलिगेशन है।
देखिए देखिए पहली बात तो है कि आपने कहा कि मुसलमानों को बाहर रखा है, हमने मुसलमानों को बाहर नहीं रखा है। पहली बात तो यह है कि इस प्रकार की मानसिक पीड़ा का कोई मुसलमान बांग्लादेश से और अपने पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से नहीं आएगा। कारण क्या है कि वो इस्लामिक कंट्रीज हैं। इस्लामिक कंट्रीज में से इस्लामिक फेथ को मानने वाला कोई आदमी नहीं आएगा। अगर कोई आएगा यहाँ भारतवर्ष में तो नॉन इस्लामिक आएगा, एक बात। दूसरा, Islam के भी अगर लोग आते हैं, प्रावधान उनके भी है नागरिकता के, वो कुछ शर्तें नागरिकता की जो बनी हुई हैं उन शर्तों को पूरा करने के बाद उनको नागरिकता मिलती है। आपकी जानकारी के लिए पिछले एन डी ए के इस कार्यकाल में पांच साल में साढ़े पांच सौ मुस्लिम परिवारों को, मुस्लिम नागरिकों को इस देश में नागरिकता दी गई है। ये रिकॉर्ड की बात है, साढ़े पांच सौ मुस्लिम नागरिकों को दी गई है। जहां दस बारह हजार दूसरे हैं वहां साढ़े पांच सौ वो भी हैं। लेकिन सामान्यतया मुसलमान यहाँ आएगा नहीं, क्योंकि वो हमारा जो देश का विभाजन हुआ वो एक धार्मिक आधार पर हुआ है। यहाँ का जो माइग्रेशन हुआ, इस Haryana के लोग, पंजाब के लोग, वो तो सब जानते हैं। इस इलाके के भी मुसलमान सारे जो हैं वो पाकिस्तान गए, पाकिस्तान के जो सारे हिंदू सिख वो सब वहां से माइग्रेट होकर यहाँ आए। तो उस माइग्रेशन के आधार पर ही जो अब भी कोई पीड़ित होगा तो नॉन मुस्लिम ही होगा वहां। तो नॉन मुस्लिम का यहाँ आकर के अगर उसकी इच्छा यहाँ रहने की तो उसको अधिकारी मिलेगा। हाँ, यदि कोई मुस्लिम वहां इस प्रकार से पीड़ित है, अपने धार्मिक आधार पर पीड़ित है, या उनको कोई परेशानी होती है इस प्रकार की, अगर वो सिद्ध होता तो उसका भी विचार करेंगे। हम मानवतावादी हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, पूरा जो विश्व है ये हमारा परिवार है, लेकिन जिसको पीड़ा है ये ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर भी <clears throat> जरूरी है कि उनकी चिंता पहले की जाए।
विरोधियों का आरोप यह है कि आप हिंदू राष्ट्र की तरफ बढ़ रहे हैं, ये आशंका उनको सताती है बार बार। संसद में कांग्रेस हो या ओवैसी साहब की पार्टी हो या और भी जे डी यू जैसी पार्टियां जो भले आपके साथ में, कई बार वहां से भी विरोध के स्वर निकलते हैं। वहां से तो प्रशांत किशोर जैसे लोगों ने एन पी आर में N R C पर या CAA पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर सवाल उठा दिए। और सबका ये कहना है कि आपने देश के लिए तीन सौ सत्तर को हटाया, अच्छा है। आपके कई कांग्रेसियों ने भी समर्थन किया आपके इस फैसले का, हालांकि उनके अंदर विरोध फूट पड़ गई, चाहे आप हुड्डा साहब के परिवार को देख लें या वहाँ ज्योतिरादित्य सिंधिया मध्य प्रदेश में, उन्होंने समर्थन कर दिया। मैं आपसे ही जानना चाहता हूँ कि जब Shaheen Bagh होगा तो आपकी पार्टी उसको चुनावी मुद्दा बनाती है, आपकी पार्टी से जुड़े हुए केंद्रीय मंत्री कहते हैं देश के गद्दारों को गोली मारो, हम आगे नहीं कह सकते क्योंकि हमारी मर्यादा है। और फिर वहाँ पर आपके सांसद हैं प्रवेश वर्मा जी, वो जाके कहते हैं कि अगर अभी कंट्रोल नहीं किया तो ये घर में घुस के हमको जिंदा जला देंगे, रहने नहीं देंगे। तो एक भाषा का जो स्तर है, मनोहर लाल जी, आप तो बहुत मनोहर बातें करते हैं, बाकी लोग ऐसी बातें क्यों नहीं करते मीठी मीठी?
देखिए, कुल मिला के ये तो मैं मानता हूं कि लोकतंत्र में विचार विमर्श करते समय विचारों की स्वतंत्रता का अधिकार, इसको उपयोग करते समय भाषा मर्यादित सबकी रहनी चाहिए, इसमें कोई दो मत नहीं है। तभी हम लोकतंत्र में एक दूसरे के साथ मिलकर रह पाते हैं। सहजीवन जो है वो आपसी एक विश्वास के ऊपर चलता है और एक सीमा से आगे लांघना नहीं चाहिए। कष्ट क्या होता है कि जब वन साइडेड जब गेम शुरू होती है, एक साइड में कोई कुछ भी कहे, सामने से मैं इस मत का नहीं हूं कि जवाब देना ही चाहिए, लेकिन अगर उस प्रकार का किसी ने जवाब देने की बात की होगी तो उस पीड़ा के कारण से दी होगी। एक आदमी पीड़ित है और उसको पीड़ा पहुंचती चली जाए और वो पीड़ित आदमी सामने से जवाब ही ना दे, तो हर कोई तो महात्मा गांधी जैसा अहिंसक नहीं हो सकता।